एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे एसएस मद का वेतन अपडेट, सिवान जिला, वैशाली, लखीसराय, गया, बक्सर, बांका, भागलपुर, नवादा, नालंदा एवं सारण जिला का वेतन अपडेट। तो वेतन अपडेट जानने से पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। सबसे पहले हम आपको सिवान जिला का बता दें कि सिवान जिला से मिली जानकारी के अनुसार एसएस मद से भुगतान होने वाले नियोजित शिक्षकों का माह जनवरी 2023 का वेतन भुगतान हेतु आज शाम तक बैंक चला जाएगा और वेतन भुगतान होने की भी पूर्ण संभावना है। वहीं आपको बता दें कि वैशाली जिला से मिली जानकारी के अनुसार एसएस मद से भुगतान होने वाले शिक्षकों की जानकारी आपको विपत्र बैंक में भेज दिया गया है। आज ही इसका वेतन भुगतान होने की पूर्ण संभावना है। इनकेस किसी कारणवश आज नहीं होता है तो कल निश्चित रूप से हो जाएगा। वहीं लखीसराय जिला से मिली जानकारी के अनुसार एसएस मद से माह जनवरी का विपत्र बैंक में चला गया है। आज ही इसका वेतन भुगतान हो जाएगा देर संध्या तक। वहीं गया जिला से मिली जानकारी के अनुसार बीईपी कार्यालय द्वारा कतिपय कारणों से वेतन मद की राशि स्थापना के खाते में हस्तांतरित नहीं करने के कारण माह जनवरी का वेतन भुगतान शुरू नहीं हो सका है। स्थापना खाते में राशि राशि नहीं आने के कारण विपत्र भी अभी बैंक नहीं भेजा गया है। उम्मीद है कि कल देर संध्या तक या परसों वेतन संबंधित कार्य होगा और शिक्षकों के खाते में भी भुगतान हो जाएगा। बक्सर जिला से मिली जानकारी के अनुसार धनंजय मिश्रा जी से बात हुई है, उनके द्वारा यह स्पष्ट कहा गया है कि एसएस मद से माह जनवरी का वेतन भुगतान कल निश्चित रूप से हो जाएगा। वहीं बांका जिला से मिली जानकारी के अनुसार डीपीओ स्थापना जिला में नहीं थे, किसी कारण से पटना चले गए थे, आज आए हैं, लेकिन अभी राशि हस्तांतरित नहीं हुआ है, जिसके वजह से कुछ दिन समय लगने की उम्मीद है, लेकिन इसी सप्ताह में वेतन भुगतान हो जाएगा। वहीं भागलपुर जिला से मिली जानकारी के अनुसार एसएस मद से माह जनवरी का वेतन भुगतान स्थापना कार्यालय में किसी की मृत्यु हो गई है, जिसके वजह से थोड़ा सा काम स्लो पड़ रहा है, लेकिन वेतन भुगतान जैसे महत्वपूर्ण कार्य को मद्देनजर रखते हुए SSA शाखा से सभी कागजाती प्रक्रिया पूर्ण कर फाइल स्थापना में राशि हस्तांतरित होने तक बैंक को उपलब्ध करा दिया जाएगा। यानी राशि अभी हस्तांतरित नहीं हुआ है, जैसे ही राशि हस्तांतरित हो जाएगा, उपलब्ध हो जाएगी, खाता में राशि शो करने लगेगा तो बी विपत्र बैंक में रिसीव करा दिया जाएगा, उसके बाद वेतन भुगतान हो जाएगा। वहीं आपको बता दें कि सारण जिला से मिली जानकारी के अनुसार एसएस मद से माह जनवरी का वेतन हेतु जिला कार्यक्रम पदाधिकारी श्री धनंजय जी के द्वारा राशि विमुक्त हेतु आदेश कर दिया गया है। कुछ ही देर में जिला शिक्षा पदाधिकारी महोदय का हस्ताक्षर के उपरांत बैंक में भेज दिया जाएगा वेतन भुगतान के लिए। वहीं नवादा जिला से मिली जानकारी के अनुसार अभी वेतन भुगतान से संबंधित कार्य चालू नहीं हुआ है। उम्मीद है कि इस माह के अंत तक वेतन भुगतान होगा। वहीं नालंदा जिला से मिली जानकारी के अनुसार डीपीओ स्थापना आज जिला में नहीं है, जिसके वजह से विपत्र पर हस्ताक्षर नहीं हो पाया है। उम्मीद है कि कल जिला में रहेंगे तो उस हस्ताक्षर हो जाएगा, उसके उपरांत आपको बैंक में भुगतान के लिए चला जाएगा। जमुई जिला में मैं कांटेक्ट करने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन वहां से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है, जिसके वजह से जमुई जिला का अपडेट देने में मैं असमर्थ हूं। सुपौल जिला में भी मैंने कॉल किया, लेकिन वहां से भी संपर्क नहीं हो पा रहा है, जिसके वजह से वहां का भी अपडेट नहीं मिला है। जैसे ही आपके ज़िला का अपडेट मिलेगा मैं आप सभी को देने का प्रयास करूंगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।